है गाइज वेल्कम बैक तो चैनल दिस समीर एंड वाचिंग एमस्क्यू व्लोग सो गाइज हम लोग है भीवंडी में शारुक भाई है हमारे साथ आज हम नहां पर आए हैं इनका कुछ आपको वीडियो में इनके कुछ बखरे दिखाएंगे जो इनको देने तो आएए बात क आपकरेंगे शारुक बैं से और जानने के कौनसी क्वेट के बक्रें भtså दिखनेंगे इस वीडियो में क्या रिट यह कोड रहे हैं और शलालेकम चॉर्ब भै झांट ब्लुकुर्डम यह सामने हम तो बहुत है गीक है इंट है मैं इसके रिंका लूंकर रिट ênio姐िश को बाल निका ले गए हैं और माशालला फतीरा हाइपेड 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 में है माशालला यह देखें किते मेले का है भाई साथ मेले का है और यह वेट पर होगा कि अधिवाइपेड है 3540 बहुत अच्छे बहुत बढ़ी है थोड़ा से इसको चलाओ ना शारुक भाई जैसे इस तरफ चलो थोड़ा चला के दिखा तो ना लोगों को इस तरफ लेलो ना इस तरफ लेलो इस तरफ लेलो पर तो शारुक भाई आजओ कितना वाँ साथ मेले का आपने इसको बताया मुझे अगे कि साथ मेले का यह है और हाइपेड में कौल है बक्रा यह बच्चा और आप देख सकते हो कि स्कूलिटी कित्ती अच्छी है और अलहम्दुलिल्ला एकदम बक्रा फिट है भाग रहा दोड़ रहा है अच्छी को मतलब क्वालिटी में है और अभी सिर्फ यह साथ मैने का है यह अपन एक्जेक्ली किस जगह पर है अपना शारूप है तो वहां पर अगर किसे को बकरे देखना हो आकर तो यहां पर आपर आपके देखें और अगर प्राइस हम लोग आना वीडियो के एंड में बताएंगे तो लोगों से रिक्वेस्ट है कि यह वीडियो पूरा यह वाले बकरे की क्या डिटेल है अब अच्छा बकरा है अबलग कलर में कौन से प्रीड है यह सुजत और बुजरी क्रॉस में इसके जानलों माशाला है अब ही जसके जानल उतने आरे हैं बहुत बढ़ी है हूं यह क्या मेट पर है शारूप बैए 25-45 kg क को हुगा और DAVID입니다, S aft मेने 8 मेने 10 में रहेमा बात कर रहा है तोड़ दिया और तोड़ दिया तो यह 10 मेने का है अब बाद में देखे तो इस्ने दात तोड़ चुका है क्या हईट और क्या बढ़े है इसके बड़ेगी क्या लगता है बड़ेगी ना सोजयत गुज्री क्रॉस में यह बच्चा माशालला आप देख सकते हो एकदम गोल मोटल फुटबॉल जैसा बच्चा इसकी जालर आप देखे इसके चेहरे पर भी आप रुबाब देखे मैं नज्दिक दिखाऊंगा आपको जैसे गुज्री का फेस होता है ना गुज्री बच्चे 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 जैसे ही इसका यह देखा आप माशाल हूं चीक है वेड हम लोग ने बता दिया दात यह तोड़ रहा है उसने उसके भी दात एक बाद चेक कर लो तो ज्यादा बेटर देगा कि अधन देना हो चीक है अभी हम लोग यह वाले बच्चे यह बकरी की डिटेल देंगे लोगों फिर रास में हम लोग सब के प्राइस बताएंगे कि यह क्या डिटेल है शारुक भाइस की यह अपने लास्ट चैम वीडियो में दाला था इसको तो क्या हुआ यह भीका नही मुद्ध के प्राइस नहीं आए अगब वापस इसका तो दो मेना हो गए शायद आपन को वीडियो बनागी अभी तो यह इसका ग्रोथ हुआ होगा तो क्या डिटेल है अभी है इसकी अजी है असी क्लेश होगा कर चान्दर होगा थीग है चले क्या दाथन पर मास्याला हुआ इसके कितने दाथ पर है यह चे दाथ कर लिए चीक है बीटल प्यॉरिटी में बीटल है खसी के अंदर एक दिन नस्दिक से में दिखा देता हूं यह आप देखे बीटल खसी में है ठीक है अब अपने पास पलाई वाला इभी रखते हो क्या बकर अब कर कोई लेकर अप इसकी प्राइस क्या कोट कर रहा है वह इसकी फाइस थाड़ी तो बेशक है और बक्रा भी आप देख सकते हो मैं फिर से आपको देगा इसका प्रेस आप देखे इसके जहालर आप देखे माशाला क्वाली ब्रीडर कॉलिटी अगर बख्रा यह बड़ा होता है तो एक अब ब्रीडिंग के लिए आप यूज कर सकते हैं आपका क्या तजूरुबाइस बारे में माशा अल्लाइब कर रहे हो और उसमें स्लाइडी नेगोशेट हो जाएगा ट्रांस्पोरेशन एक्स्ट्रा होगा इसके प्राइस की बात करें क्या प्राइज इसका क्यों इसा पांसो अलग से तो ट्वेंटी दाउजन फाइफंडेड के अंदर इसके अंदर कुछ नेगोशेट होगा जाएगा उपर का पांसो अड़ा देंगे तीक है तो इसका ये कोट कर रहे हैं अभी इसने बख्री ने गैप किया है दातों में कि 38-40 किलो का होगा लगबक है और 35-40 kg के बीच में है बखरा तो आप देखो मैं आपको इस तरफ से दिखाओं यह देंगें गुजरी सोजट क्रॉस अभी इसके क्या प्राइस कोट कर रहे हैं प्राइस पिछले बार से बढ़ेगा या घटेगा अक्सर करके क्या होता है जब बखरे नहीं विखते ना तो लोग प्राइस कम कर देते तो अपना क्या रेने वाला है इस बार अपना पूरा मूर देनेगा ठीक है 35,000 यह बोल रहे हैं और पिछली बार भी बखरों को 43 हाइट है खसी में है बीटल में है माशाला असी के 75-80 kg के बीच का वेट होगा इस बखरेगा और यह 35,000 कोड करें जिसमें स्लाइटली नेगोशेट हो जाएगा नंबर में स्क्रीन के उपड़ शारुक भाई को दे दूँगा जो कोई इंटरेस्टेट हो इनसे डारेक्ली कॉंटेक करें शारुक भाई यहां पर आने के लिए कोई लोकेशन मांगे तो आप इस जगह का लोकेशन बेद देना लोगों को ठीक है तो इसको वीडियो क्लोस कर अग्त है है घाइस मिलते हैं अगले व्लॉग में जब तक कि लिए गुट बाई टेक केर अल्दाब पर आपकेश्या झाल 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 झाल